नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Learn With Edu FunDa। और जैसा कि आप लोग को पता होगा कि हमारी teaching aptitude की क्लास ख़त्म हो गई है, यानी teaching aptitude कंप्लीट हो गया है और हमारा यूनिट टू स्टार्ट होने वाला है। तो 10 बजे आप जानते हैं कि हमारी ये लेक्चर होती है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं आज की लेक्चर। तो आज हम लोग पढ़ेंगे research aptitude के बारे में, ठीक है। अनुसंधान योग्यता, ये हमारा यूनिट टू है। देख रहे हैं हम लोग बहुत जल्दी से कवर अप कर लेंगे क्योंकि teaching aptitude काफ़ी लंबा चैप्टर है और वैसे ये research aptitude काफ़ी लंबा चैप्टर है। तो हम लोग बहुत जल्दी से इसको मतलब आधे आधे घंटे की वीडियो करके लेक्चर जो है करके हम लोग पाँच छः सात पार्ट में इसको कंप्लीट कर देंगे। लेकिन हालांकि मैं इसमें ट्राई करूँगा कि ये लगभग पाँच या चार ही में ये कंप्लीट हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और जो अच्छी लगी तो इसको वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने अपने जो पढ़ाई है उसको इन्हेंस करें, ठीक है। तो देखते हैं यूनिट टू में क्या है, अनुसंधान योग्यता, ठीक है, यानी रिसर्च एबिलिटी, ठीक है, इसको Aptitude भी बोलते हैं, research aptitude. अनुसंधान का अर्थ क्या होता है, अनुसंधान में क्या, इसमें क्या पढ़ना है पहले ये देख लेते हैं, उसके बाद से इसको स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अनुसंधान में क्या पढ़ना है यानी रिसर्च में क्या पढ़ना है, इसके अर्थ, प्रकार, लक्षण, प्रत्यक्षवाद और अनुसंधान के लिए सकारात्मक दृष्टिकोण को यह लेखा अनुसंधान के तरीके, प्रायोगिक, वर्णनात्मक, ऐतिहासिक, गुणात्मक और मात्रात्मक तरीके, मतलब ये सब चीज़ें हम लोगों को क्या इस पूरे चैप्टर में, मतलब इस पूरे यूनिट टू में पढ़ने हैं। तो देखते हैं पहले अनुसंधान के चरण, ठीक है, क्या है, थीसिस और लेखन, लेख लेखन, संदर्भ के प्रारूप और शैली, अनुसंधान में आईसीटी का अनुप्रयोग, उन्नीस सौ, दो हज़ार नौ उन्नीस पाठ्यक्रम में नया जोड़ा गया है ये, ठीक है, आईसीटी, अनु, अनुसंधान नैतिकता, वही सेम चीज़ ये इंग्लिश में लिखा हुआ है, देख लेते हैं। Research aptitude unit two, research aptitude, research meaning, types and characteristics, positivism and positive approaches to research, research methods, experimental, descriptive, historical, qualitative and quantitative, ठीक है। रिसर्च, रिसर्च फ्रेजेस मतलब अनुसंधान के चरण, thesis and article writing formats and styles of reference, application of ICT in research, research ethics, ये सब चीज़ें हम लोगों को क्या करनी है इसमें पढ़ने हैं। चलिए देखते हैं मीनिंग ऑफ रिसर्च क्या है। तो देखते हैं मीनिंग ऑफ रिसर्च क्या है। मीनिंग ऑफ रिसर्च मतलब रिसर्च का, अनुसंधान का अर्थ क्या है, मीनिंग ऑफ रिसर्च।
First we should start from the word research. This word is made up by adding re as a prefix to the word search. ठीक है, यानी सर्च से पहले इसको ऐड किया जाता है प्रीफिक्स के रूप में research. Research is to make known of an access, uh, existent unknown thing, therefore research. Search of research, uh, sorry, search of searched, यानी कि सर्च मतलब जो खोजा गया है उसी के बारे में क्या इसमें और ज़्यादा उसको खोजना, जैसे जो चीज़ खोजी जा चुकी है अब उसी पे क्या, अ, अनुसंधान करना, उसी पे रिसर्च करना। यानी खोज तो गई है, खोजी गई है, लेकिन क्या पता उसको खोजते खोजते कुछ और चीज़ें, कुछ और इन्फॉर्मेशन जो छूट गई हो वो आप उसको ढूंढ कर निकालिए। ठीक है, means to elect some facts out of a known thing. Research in common parlance refers to a search of for knowledge. यानी कि अगर जो कोई चीज़ खोज दी जाए, जैसे सपोज करिए ये जिस, अ, एंड्रॉयड फ़ोन में आप ये लेक्चर अटेंड कर रहे हो, अब इस पे हम लोग रिसर्च करेंगे तो बहुत सी ऐसी चीज़ें होंगी जो अब हम लोग बनाएँगे तो उसमें कुछ मॉडिफाई, मॉडिफाई कर सकते हैं। क्या पता जैसे आपका प्रोसेसर बहुत स्लो है या फास्ट है तो उसको और फास्ट किया जा सकता है। ये कैसे होगा? जब उस पर रिसर्च हम लोग करेंगे। ठीक है, तो देख लेते हैं इसकी हिंदी देख लेते हैं क्या है पहले। देखिए, सबसे पहले हमें रिसर्च शब्द से शुरू करना चाहिए। यह शब्द सर्च शब्द के उपसर्ग से के रूप में री को जोड़कर बना है। खोज एक अज्ञात, अज्ञात वस्तु का पता लगाना है, इसलिए अनुसंधान खोज की खोज का अर्थ है। ठीक है, कुछ प्राप्त करना किसी ज्ञात वस्तु से तथ्य, सामान्य भाषा में अनुसंधान का अर्थ ज्ञान की खोज से है। यानी कि जो मैंने बताया कि कोई अज्ञात चीज़ है उसको खोज, जैसे मैंने एग्जांपल के तौर पे आपका एंड्रॉयड फ़ोन लिया था। अब एंड्रॉयड फ़ोन पहले सबसे पहले थोड़ी खोजा गया था, पहले डेस्क फ़ोन था, डेस्क फ़ोन को मॉडिफाई किया, उस पर रिसर्च किया गया, तब एक हमारे फ़ोन हाथ में सेल फ़ोन आ गया और सेल फ़ोन पे रिसर्च किया गया, तब हमारे पास एंड्रॉयड आ गया। अब एंड्रॉयड को इतना ज़्यादा इन्हेंस कर दिया गया, इतनी इसमें टेक्नोलॉजी ला दी गई है कि जो काम हमारा कंप्यूटर करता था वो अब हमारा क्या कर रहा है, सेल फोन, एंड्रॉयड फ़ोन कर रहा है। तो मैक्सिमम लगभग 80% जो काम है हम लोग एंड्रॉयड फ़ोन से कर सकते हैं। क्या पता इन फ्यूचर में ऐसा होगा कि अब लैपटॉप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, टोटल सारा काम हमारे फ़ोन से हो जाएगा। तो ये किससे पॉसिबल होगा? ये रिसर्च से पॉसिबल होगा, ये रिसर्च, रिसर्च का सब्जेक्ट होगा। ठीक है, Every letter of the word, every letter of the word research emphasizes a special and dignified meaning as given below. शोध शब्द का प्रत्येक अक्षर एक विशेष और सम्मानजनक अर्थ पर जोर देता है, जैसा कि नीचे दिया गया है। यानी कि इसका पूरा एक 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 लेटर जो होता है उसको डिस्क्राइब किया गया है। ये कि एक आर का मतलब क्या होता है, ई का मतलब क्या होता है, एस का मतलब क्या होता है, ठीक है। देखते हैं। R for rational way of thinking, E for expert treatment, S for search for solution, E for extents, A for analytical analysis, R for relationship, C for careful. तो केयरफुल में आप देखिए recording, critical, constructive, H for honesty, hard work, ठीक है। वही चीज़ देखिए अब हिंदी में होगा, यानी ये तो इंग्लिश था, अब हिंदी में इसका कुछ दिया होगा, देखते हैं क्या दिया है। आर का मतलब तर्कसंगत सोचने का तरीका, ई फॉर विशेष उपचार, उस विशेषज्ञ उपचार, एस फॉर सर्च समाधान के लिए, ई फॉर सटीकता, आर फॉर विश्लेषणात्मक विश्लेषण, R for relationship, C for सावधान, एच फॉर ईमानदारी। यानी ये सेम चीज़ है, इसी का ये क्या हुआ है, हिंदी अनुवाद है। यानी कि आप जो देखते हो R E S E A R C H, यानी ये सब जितना भी आप देख रहे हो ये सब इसी का क्या है, बड़ा मतलब इसको एक्सटेंड करके बताया गया, स्टैंड फॉर जिसको बोलते हो आप लोग, फुल फॉर्म, ठीक है। तो ये इसकी पूरी की पूरी क्या है, इसकी मीनिंग है। इसका हर एक जो लेटर है वो एक चीज पर्टिकुलर चीज को क्या करता है, डिफाइन करता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट। अनुसंधान क्या है बताइए, अनुसंधान क्या है, देखते हैं क्या है अनुसंधान, मतलब होता क्या है एक्चुअली में। <clears throat> अनुसंधान मतलब रिसर्च, ठीक है। यह शब्द अपने आप में यह सुझाव देता है कि हम कुछ खोज करें, रिसर्च मतलब कुछ खोज करें, सर्च हो गया उस पर दोबारा हम लोग क्या करें, शोध करें, रिसर्च अनुसंधान करें, जो वहाँ है लेकिन हमारे लिए अज्ञात है। जैसे कि अभी आप लोग दिमाग लगाओगे तो सोचोगे सारी आविष्कार तो हो चुके हैं, अब हम नया क्या करें, लेकिन आप किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे, पर्टिकुलर चीज़ पे आप फोकस्ड हो जाओगे तो उसी में आपको कुछ ऐसी चीज़ दिखाई देगी या फिर आपका कहीं ना कहीं आपके दिमाग को हिट करेगी कि नहीं ये चीज़ जो थी ये किसी ने खोज नहीं की, ये हमने की है। जैसे कि जितने भी आइंस्टाइन जो थे, सब लोग जानते हैं कि शुरू से ही फल जो था वो ज़मीन पे गिरता था, लेकिन जो न्यूटन थे उन्होंने देखा कि फल नीचे ही क्यों गिर रहा है, ये ऊपर क्यों नहीं जा रहा है, तब उन्होंने क्या ग्रेविटी की खोज कर ली, ठीक है।
तो तमाम तरह के तमाम तरह की बातें हैं। तो जब आप उस पर फोकस्ड होंगे, आप उस पर सोचेंगे, तब तो तरीका निकालेंगे कि हाँ ये ऐसा क्यों हुआ, ऐसा ही क्यों हुआ, ऐसा क्यों नहीं हुआ। तो ये यानी कि जो अज्ञात है लेकिन है, अज्ञात है लेकिन वहाँ पे एग्जिस्टेंस उसकी है, लेकिन आप उसको ढूंढ नहीं पा रहे हो। तो ये रिसर्च में क्या होता है, उसी को ढूंढना होता है। अनुसंधान का अर्थ है फ से और ढूँढने की खोज, फ से और ढूँढने के लिए खोजे। तो अनुसंधान का अर्थ उस विषय के भीतर कुछ नया खोजना है जो पहले से मौजूद है। देखिए ये जो आपका है ये सेंटेंस, ये इसमें थोड़ा सा मेरे को एरर लग रहा है, इसको हम लोग इंग्लिश में क्लियर कर लेंगे, ठीक है। अब इंग्लिश में है इसका व्हाट इज़ रिसर्च. तो रिसर्च आपको समझ में आया, आई होप समझ में आ गया होगा। तो आइए देख लेते हैं इंग्लिश में। The term itself suggest that we are searching something which is there but remains unknown to us. मतलब एग्जिस्ट तो करती है लेकिन हमसे क्या है, वो अननोन है, हम लोग उसको जानते नहीं है, अज्ञात है वो। Research stand for re meaning again and search find, ठीक है। So research means to seek out out something new within the topic that already exist, ठीक है। मतलब कि जो चीज़ है, जिस सब्जेक्ट है वो उसमें एग्जिस्ट तो है लेकिन वो अननोन है, और वही चीज़ को क्या करना है, हम लोग को खोज कर निकालना है। तो यही हमारा क्या है, अनुसंधान है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या है, पहला इसमें क्या बता रहा है, पहला, यह उन वस्तुओं के बारे में नई जानकारी का पता लगाने के लिए की गई खोज है जिन्हें हम पहले से जानते हैं। मतलब पहले से चीज़ जानते हैं लेकिन उसमें नई जानकारी, उसमें नई, मतलब अब रिसर्च करेंगे तो नई जानकारी निकल के आएगी। वस्तु को तो जानते हैं लेकिन उसमें जो जानकारी है, कुछ जानकारी जो है हमसे क्या है, अननोन है, और वही जब हम अनुसंधान उस पर करेंगे, रिसर्च करेंगे, तो वही जानकारी हमके, हमें आ, क्या बोलते हैं वो, हमें पता चलेगी, हमें उसका नॉलेज होगा, ठीक है। नेक्स्ट है सेकेंड, यह एक वैज्ञानिक जांच है और इसे किसी चयनित विषय पर महत्वपूर्ण जानकारी खोजने के लिए व्यवस्थित होना चाहिए। थर्ड है, इसे खोज की यात्रा के रूप में भी उल्लेखित किया जा सकता है। कुल मिलाकर यह एक ट्यूटोरियल गतिविधि है, लेकिन नीति निर्माण जैसी वास्तविक जीवन स्थितियों के लिए इसके निहितार्थ हैं। इसलिए हम शोध के अर्थ को इस प्रकार जोड़ेंगे। किस प्रकार जोड़ेंगे, ये सारी उन्होंने जो कंटेंट होते हैं वो बताया उन्होंने। पूछताछ, खोज, जांच का रवैया तथ्यों को उजागर करने के लिए किया गया है। एक वैज्ञानिक और उद्देश्यपूर्ण प्रयास, इसलिए वैज्ञानिक तरीकों के उपकरण की आवश्यकता होती है। यानी कि अगर जो कोई रिसर्च है उसको वैलिड बताना है तो हमें इन सब चीज़ों का क्या, इन सब चीज़ों की हमको आवश्यकता होगी। पूछताछ, उसके बारे में खोज, जांच, उसके रवैया, उसका वैज्ञानिक दृष्टिकोण, ये सब चीज़ें जब तक वो सर्टिफाइड नहीं हुआ तब तक वो वैल्यू नहीं होगी उस खोज की, ठीक है। इसीलिए किसी भी खोज को जब कर लिया जाता है तो उसको मतलब उसकी सत्यता को, उसकी प्रामाणिकता को जांचने के लिए उनसे बड़े उस जो क्षेत्र में जो स्कॉलर्स होते हैं उनसे टिप्पणी कराई जाती है, उनके उनके पास भेजा जाता है रिसर्च पेपर, तो वो देखते हैं, तो वो अपना पूरा सेटिस्फाई हो जाएंगे तब बताएंगे हाँ ये चीज़ सच में एग्जिस्ट करती है, ठीक है। वही सेम चीज़ हम लोग इंग्लिश में देख लेते हैं। It is a search taken for locating new information about the items we already known. It is a scientific inquiry and has got to systematic for searching important information on a selected topic. ठीक है। थर्ड है, it is all it's also can be mentioned as a voyage of discovery by and enormous. It is a, a tutorial activity but has impl- implications for real life situations like policy making. So we will sum up the meaning of research, research as an attitude of inquiry, search, investigation, a scientific and objective effort made to uncover fact, hence requires the application of scientific methods. यानी कि उसको प्रूव करने के लिए साइंटिफिक मेथड होना जरूरी है, ठीक है। और कुछ परिभाषाएं देख लेते हैं, डेफिनेशंस। यहाँ प्रसिद्ध शोधकर्ताओं और छात्रों द्वारा कई परिभाषाएं दी गई हैं जो आपको शोध के अर्थ और अधिक स्पष्ट रूप से समझने में क्या होंगे, सहायता होंगे, सहायता करेंगे। देखिए पहले कौन सा है, यंग पीवी, इनके अनुसार क्या परिभाषा दी गई है, ये इंपॉर्टेंट है सारे, ये आप लोग इंपॉर्टेंट लिख लीजिएगा। ये पीवी, यंग पीवी हो गए हैं, कर्लिंगर हो गए, जॉन डब्ल्यू, डॉन जॉन डब्ल्यू हो गए, ये सब क्या है, इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो इन सब चीज़ों को याद रखिएगा, ये आपका स्टेटमेंट में पूछ सकता है, ठीक है। हालांकि जित, ये जितने भी आप पढ़ रहे हो ये सारे की सारी चीज़ें सेलेक्टेड हैं, बट इसमें सेलेक्टेड में भी सुपर सेलेक्टेड हैं, यानी कि ये जो चीज़ें हैं जो इंपॉर्टेंट बोल रहा हूँ, पढ़ा तो मैं सारा इंपॉर्टेंट ही रहा हूँ, लेकिन ये जिसको मैं इंपॉर्टेंट बोल रहा हूँ वो वेरी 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 इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ठीक है। और इसकी एकदम हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आपको एग्जाम में एज it is कोई स्टेटमेंट दे के पूछ सकता है, या फिर ट्रू फॉल्स में जैसे कि कौन सा कथन सही है गलत में पूछ सकता है, ठीक है। तो आप लोग इसको ध्यान से पढ़िएगा। तो इनके अनुसार क्या है, अनुसंधान को इसलिए भी परिभाषित किया जा सकता है क्योंकि नए तथ्यों की खोज करने या पुराने तथ्यों को सत्यापित करने की व्यवस्थित विधि, उनके अनुक्रम, अंतर संबंध, कारण स्पष्टीकरण और इसलिए प्राकृतिक कानून जो उन्हें नियंत्रित करते हैं, इसलिए भी इनको परिभाषित किया जा सकता है। तो ये किसके अनुसार है, यंग पीवी के अनुसार है।
ये अनुसंधान का परिभाषा, ठीक है। कर्लिंगर इसके बारे में कौन सा परिभाषा देते हैं, देखते हैं। अनुसंधान घटना के बीच अनुमानित संबंधों के बारे में काल्पनिक प्रस्ताव की व्यवस्थित, नियंत्रित, अनुभंजय और महत्वपूर्ण क्या है, जांच है, ठीक है। ये कर्लिंगर के द्वारा है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। जो जो मैं बोल रहा हूँ इंपॉर्टेंट, उस पर आप लोग टिक लगा लीजिएगा। हालांकि ये नोट्स बनाने की ज़रूरत तो है नहीं, क्योंकि ये पीडीएफ आपको मिल रही है time to time Telegram channel पे, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। अब देखते हैं जॉन डब्ल्यू बेस्ट इस प्रकार परिभाषित करते हैं, इनकी परिभाषा में क्या है। अनुसंधान यह है कि नियंत्रित अवलोकनों का व्यवस्थित और उद्देश्य विश्लेषण और रिकॉर्डिंग जो सामान्यीकरण सिद्धांतों या सिद्धांतों के विकास के लिए छोड़ देती, छोड़ देगी, भविष्यवाणी और संभवतः अंतिम से, अंतिम में समाप्त होती है। देखिए इस पे थोड़ा सा वर्ड इधर उधर हो गया है, तो उससे आप लोग डिस्टर्ब मत होइएगा। यानी इस, इनका कहने का मतलब है ना, जो सिद्धांत है उसी सिद्धांत पे हम लोग अनुसंधान करते हैं, लेकिन जो हमारी खोज होती है वो नई होती है। मतलब सिद्धांत तो वही रहते हैं, लेकिन उस सिद्धांत पे चल के हमें नई चीज़, जैसे कि मान लीजिए कि आप एक रास्ते पे जा रहे हो, वो रास्ता खोजा जा चुका है, लेकिन उस रास्ते पे जब आप जाते हो तो देखते हो कि बहुत सारे उसमें पेड़ पौधे उग गए हैं। तो ये क्या आपने रास्ते की खोज नहीं की है, आपने पेड़ पौधों की खोज की है। यानी आप रास्ते पे तो सेम गए हो, लेकिन जो इसने पहले जो गया था, जिसने उस रास्ते की खोज की थी, लेकिन उसने बस क्या बताया था कि हाँ यहाँ से एक रास्ता गया है, लेकिन आप जब गए हो तो अब बता रहे हो नहीं, उसके अगल बगल रास्ता तो गया ही है, लेकिन उसके अगल बगल बहुत अच्छे अच्छे पेड़ पौधे हैं जो कि बहुत अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो वही सेम चीज़ यहाँ पे बताया गया है। देखते हैं इसमें इंग्लिश में देख लेते हैं। Some important definitions. Here are a number of definition by renowned researchers and students which is which will assist you to grasp the meaning of research more equivalently. ठीक है, इक्विवेलेंट मतलब कि आसानी से आपको पढ़ने में आसानी होगी, ठीक है। देखते हैं इसमें कौन से हैं। Young PV define it is as research could also be defined because the systematic method method of discovering new facts or verifying old facts, their sequences, interrelationships, causal explanation, and therefore the natural laws which govern them. ठीक है। Kepler's defini- uh, defines as research is systematic, controlled, empirical, and important investigation, hypo hypothetical propositions uh, about the presumed relation among phenomena. ठीक है। John uh, John W. Best uh, defines as it research is that the systematic and objective analysis and recording of controlled observation which will lead to development to generalization principles of theories and prediction and possibly ultimate. ठीक है, अब देखते हैं बी क्या बोल रहा है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रिसर्च।
A number of characteristics of research are remember all that you simply have learned from the meaning and definition so far. First है, देख लेते हैं फर्स्ट क्या बता रहा है। फर्स्ट है हमारा it is a scientific investigation. Scientific investigation मतलब कि वैज्ञानिकता के क्या है, इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेशन मतलब खोज करना, ठीक है। यानी जी जो, जो हमने अनु रिसर्च किया है उसको, उसको वैज्ञानिक दृष्टिकोण से क्या करना है, उसको सेटिस्फाई कराना है। सेकेंड है by scientific we mean that it requires the utilization of scientific method and procedures, that is methods and procedures which are tried and tested and may produce similar or somewhat similar result on each application. ठीक है। थर्ड है the results of information that we got through scientific methods are often would to develop concepts and theories of their own. ठीक है। नेक्स्ट है फोर्थ है हमारा, देखिए इसमें थोड़ा सा इसको मैं इधर कर देता हूँ। फोर्थ है हमारा the findings of research might not an instantaneous solution but has academic uh, relevance of a drag, although its projects or recommends some solutions sometimes. Fifth है हमारा good research finding and reports help in deciding. It also adds to the given stock of data or the body of existing knowledge. ठीक है, अब इसका हिंदी में ट्रांसलेशन देख लेते हैं हिंदी मीडियम के लिए। यह एक वैज्ञानिक जांच है। वैज्ञानिक से हमारा तात्पर्य यह है कि इसके लिए वैज्ञानिक विधियों और प्रक्रियाओं के उपयोग की आवश्यकता होती है, अर्थात विधियों और प्रक्रियाएं जिनका परीक्षण और परीक्षण किया जा किया जाता है और प्रत्येक एप्लीकेशन पर समान या कुछ हद तक समान परिणाम दे सकते हैं। यानी कि जो चीज़ रिसर्च हुई है वो हर, जैसे हर एक एप्लीकेशन में, जैसे मान लो कि कोई दूरी है, मान लो वो दूरी है तो वो किलोमीटर, सेंटीमीटर, इंच या फिर फिट, इन सब में क्या होगी, वो समान, मतलब उसकी वैल्यूज तो बढ़ेंगी लेकिन वो एक्यूरेट होंगी। तो ऐसा ही वो हर एप्लीकेशन में क्या थोड़ा बहुत माइनर अप डाउन हो सकता है लेकिन वो सिमिलर होनी चाहिए, तभी वो वैलिड है। ठीक है। थर्ड है हमारा वैज्ञानिक तरीकों से हमें जो परिणाम या जानकारी मिलती है वे अक्सर अपनी खुद की अवधारणाओं और सिद्धांतों को विकसित करने के लिए अभ्यस्त नहीं होते। शोध के निष्कर्ष एवं एक ड्रैग का तत्कालिक समाधान नहीं हो सकता, लेकिन अकादमिक प्रासंगिकता है।
हालाँकि यह कभी कभी कुछ समाधानों को प्रोजेक्ट या अनुशंसा करता है। पांचवा, अच्छे शोध निष्कर्ष और रिपोर्ट निर्णय लेने में मदद करता है। यह डेटा के दिए गए स्टॉक या मौजूद ज्ञान के शरीर में भी जोड़ा जाता है। यानी कहने का मतलब है कि आप कोई रिसर्च कर रहे हो तो उसे हर एक पैरामीटर पे उसको अच्छा परफॉर्म करना है। ये नहीं कि कहीं पे कुछ और वैल्यू आ रही है, कहीं पे कुछ और वैल्यू आ रही है, तो वो आपका जो रिसर्च है वो मान्य नहीं होगा। कुछ हद तक मान्य, उसमें बोलते हैं ना, जैसे कि आप लोग पढ़ते हुए हो तो इनके और इन लेखकों के बीच में, इन फिलोसफरों के बीच में क्या है, मतभेद है, तो वो मतभेद आ जाएगा। यानी कि अगर जो कोई भी फिलोसफर है या फिर कोई भी उस चीज़ का ज्ञानी है तो उन दोनों को सेटिस्फाई होना चाहिए। ये नहीं कि ये अनसेटिस्फाइड है और ये सेटिस्फाई है तो ये मान्य नहीं होगा। इन दोनों को जब सेटिस्फाई होंगे तब ये मान्य होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि जो आपका रिसर्च है वो साइंटिफिकली अप्रूव्ड होना चाहिए, तभी वो रिसर्च आपका वैलिड है, नहीं तो वैलिड नहीं है। तो ये हमारा आज का लेक्चर था, आई होप अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में।